Hello everyone, welcome to Global Online. तो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ कि यूजीसी ने रिसेंटली एक इंपॉर्टेंट नोटिस रिलीज़ किया है that is related to PhD. So अगर आप में से कोई PhD कर रहे हो या PhD करने के बारे में अभी सोच रहे हो तो ये वीडियो, ये नोटिस आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो मे बी ऐसा हो सकता है कि इस नोटिस के थ्रू आप लोगों को एक ऐसी अपॉर्चुनिटी मिले जिससे डायरेक्टली विदाउट PhD आप लोग यूनिवर्सिटी में, सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में आप लोगों को पढ़ाने का मौका मिल सकता है। तो जैसा कि हम सभी को पता है कि यूनिवर्सिटीज़ में PhD कैंडिडेट्स के लिए जो रेगुलर पोस्ट आती हैं वो किस तरह से रिक्रूटमेंट वहाँ पे होती है, लेकिन अभी उसके अलावा कुछ एक नया रूल यूजीसी लेकर आना चाहती है। सो ये जो नोटिस है, ये जो रूल है, ये अभी इम्प्लीमेंट नहीं हुआ है। यूजीसी इसके बारे में अभी सिर्फ प्लानिंग कर रही है। सो यही सब चीज़ें इस नोटिस में बताई गई हैं। तो आप सभी यहाँ हेडलाइन देख सकते हो, that is UGC to allow experts without PhD to teach. यानी कि यूजीसी बोल रहा है कि वो एक्सपर्ट्स को पढ़ाने का मौका देगा यूनिवर्सिटीज़ में, लेकिन विदाउट PhD. तो अब आप लोग यहाँ पे ये सोचोगे कि हम लोगों ने जो PhD डिग्री की है तो वो क्या वेस्ट हो जाएगी, या जो लोग PhD कर रहे हैं तो वो क्या वेस्ट जा रही है जो भी आप लोग मेहनत कर रहे हो। तो स्टूडेंट्स, आप लोगों ने कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है, क्योंकि ये क्वेश्चंस आपके दिमाग में आना बिल्कुल जायज़ है। लेकिन आप सभी टेंशन मत लीजिए, इस वीडियो में हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे कि इस नोटिस में यूजीसी एग्जैक्टली कहना क्या चाहता है। तो यूजीसी ने इसमें ये बोला है कि जो सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ है वहाँ पे टीचिंग के लिए आपको PhD ज़रूरी नहीं होगी, सिर्फ सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में। बट ये PhD कंपलसरी की जो बात की गई है, ये हर एक सब्जेक्ट के लिए भी यहाँ पे यूजीसी ने नहीं बोला है। इसमें कुछ पर्टिकुलर सब्जेक्ट्स की बात की गई है, जैसे कि डांसिंग होता है, म्यूज़िक होता है। आप लोगों ने सुने होंगे बाकी सब्जेक्ट्स में तो बहुत सारे लोग PhD करते हैं, लेकिन म्यूज़िक एंड डांसिंग ऐसे कुछ प्रोफेशनल ये फील्ड्स होती हैं जहाँ पे लोग PhD तो नहीं करते, बस वो लोग एक्सपर्ट्स होते हैं अपनी फील्ड में। तो यहाँ पे उसी बात पे फोकस किया है यूजीसी ने। तो इस इनिशिएटिव को लाने का यूजीसी का एक पर्पस है, ठीक है। वो ये है कि जो भी इन म्यूजिशियन की या फिर डांसर्स की एक्सपर्टीज़ हैं, ठीक है, एंड कुछ सब्जेक्ट्स में उनको ग्रो किया जाना चाहिए। जैसे कि म्यूजिशियन होते हैं, डांसर्स होते हैं, इनके पास जो डिग्री नहीं है PhD की, उसे कंसीडर, कंसिडरेशन से आउट करके उनकी एक्सपर्टीज़ पर फोकस करके उनके नॉलेज को, उनके जो एक्सपर्ट हैं वो उनकी जो एक्सपर्टाइज है उस पर फोकस करके उनके नॉलेज को यहाँ पे यूज़ किया जाना चाहिए। तो इस चीज़ पे फोकस करते हुए यूजीसी ने ये नया रूल बनाने का भी प्लान किया है। सो ये एक्चुअली अभी यूजीसी ने इस बारे में सिर्फ बात की है, मैं आप लोगों को बार-बार बता रही हूँ कि सिर्फ बात हुई है इस बारे में, फाइनल इम्प्लीमेंटेशन इसका अभी तक नहीं हुआ है। तो आपको क्या लगता है कि क्या ये इनिशिएटिव आप लोगों के लिए यूज़फुल है या नहीं है?
एंड सेकेंड इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर ये भी हो सकता है कि अभी तक जो एज लिमिट थी वो 58 थी, बट अब यहाँ पे इसे बढ़ा करके 65 कर दिया गया है। ठीक है, इसे बढ़ा करके 65 कर दिया गया है। एंड इसमें जो भी एक्सपर्ट्स होंगे, जो भी रिटायर हो चुके हैं, जैसे मान लीजिए कोई डांसर है, वो कहीं पर डांस सिखाते हैं एंड वो रिटायर हो चुके हैं, तो वो भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं एंड अपने नॉलेज को, अपने एक्सपर्टीज़ को वो स्टूडेंट्स के साथ शेयर कर सकते हैं, उन्हें पढ़ा सकते हैं सिर्फ अपने नॉलेज के थ्रू। इसमें उन्हें किसी डिग्री की ज़रूरत नहीं है। सो ये बहुत ही एक अच्छा इनिशिएटिव है जो कि यूजीसी ने लिया है। एंड इस इनिशिएटिव में यूजीसी किसी भी कैंडिडेट के एक्सपीरियंस को कंसीडर करेगा, ना कि उसकी डिग्री को। तो आप में से जो भी स्टूडेंट्स इस तरह के सब्जेक्ट से बिलोंग करते हैं, जैसे आप म्यूजिशियन हो, डांसर हो, ठीक है, इस तरह के सब्जेक्ट से अगर आप लोग बिलोंग करते हो तो आपके लिए ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, आप लोग ज़रूर इसमें अप्लाई कीजिएगा। सो, ये एक सेंट्रलाइज्ड पोर्टल में होगी जितनी भी यहाँ पे वैकेंसीज हैं, ठीक है। सो यूजीसी प्लान कर रही है कि वो एक सेंट्रलाइज्ड पोर्टल यहाँ पे क्रिएट करेगी जिसमें कि कैंडिडेट्स अप्लाई करेंगे, अपने फॉर्म फिल करेंगे, अपनी डिटेल्स यहाँ पे डालेंगे एंड यूजीसी जो है उन सभी को ट्रैक करेगी एंड स्टूडेंट्स भी जो है अप्लाई करने के बाद यूजीसी को यहाँ से ट्रैक कर सकते हैं। एंड यूजीसी उनकी अपॉइंटमेंट्स इंश्योर करेगा विदाउट एनी डिले। सो ये प्रोसेस जितना जल्दी हो सकता है यूजीसी इसको इम्प्लीमेंट करना चाहती है। एंड इसमें अप्रॉक्सीमेटली टेन थाउजेंड वैकेंसीज हैं अभी तक Central Universities में, जो कि यूजीसी इस इनिशिएटिव के थ्रू भरने वाले हैं। तो ये एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स होंगे, आपके नोन ऐसे आपके फ्रेंड्स हो सकते हैं, आपके कलीग्स हो सकते हैं, तो आप लोग इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा क्योंकि ये उन सभी स्टूडेंट्स के लिए एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। एंड आप लोगों का इस बारे में क्या मानना है, क्या यूजीसी का ये डिसीजन से आप लोग सहमत हो या नहीं हो, ये भी आप लोग हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। सो, आज के इस नोटिस में सिर्फ इतना ही था। एंड इसके अलावा एक और बड़ी अनाउंसमेंट मैं ये करना चाहती हूँ कि आप लोग UGC NET Paper 1 का complete course जो है हमारे app Global Online से एक्सेस कर सकते हो। सो, इसके लिए आपको प्ले स्टोर पर जाकर ऐप को डाउनलोड करना होगा एंड यहाँ पे आप इस ऐप का ऑफिशियल लोगो देख सकते हो। पेपर वन में हम आपको प्रोवाइड कराते हैं full syllabus video lectures with point to point detailed explanation, full syllabus notes, maha marathon, solve previous year questions in the form of PDF. And आप लोगों को पता है कि इसकी क्या अहमियत है आप लोगों के प्रिपरेशन में। एंड हर एक यूनिट के सेपरेट मॉक टेस्ट हम आपको प्रोवाइड कराते हैं। एंड इस complete course की वैलिडिटी रहेगी वन ईयर। इसके अलावा आप लोग पेपर टू में computer science, management, commerce and economics का भी कंप्लीट स्टडी मटेरियल हमारे app Global Online से एक्सेस कर सकते हो। सो, अगर आप लोग पेपर टू का कंप्लीट स्टडी मटेरियल हमारे ऐप से लेते हो, इसकी वैलिडिटी भी रहेगी वन ईयर एंड इसके साथ पेपर वन का कंप्लीट स्टडी मटेरियल हम लोग आपको बिल्कुल फ्री प्रोवाइड कराते हैं।
तो किसी भी तरह की ज़्यादा जानकारी के लिए आप लोग दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो एंड हमारा पेड ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो। सो, आज के लिए स्टूडेंट्स इतना ही। I hope you like this session and please इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much for watching this video.